आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
यह है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सोनल। तो आइए देखते हैं आज कुछ खास खबर। उद्धव ने खुद इस्तीफा दिया, हम कुछ नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद शिंदे सरकार बरकरार। महाराष्ट्र में SHIV SENA विवाद को लेकर सुप्रीम कोर्ट के संविधान पीठ किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंच सकी है। गुरुवार को इस मामले पर अपना फैसला देते हुए संविधान पीठ ने सुनवाई के लिए इसे बड़ी बेंच के सामने भेज दिया है। अब शीर्ष अदालत की सात जजों की बेंच इस मुद्दे पर सुनवाई करेगी। अदालत ने कहा कि विधायक की अयोग्यता पर विधानसभा स्पीकर फैसला ले। हम इस मुद्दे पर फैसला नहीं लेंगे और ना ही हम पुरानी स्थिति को बहाल कर सकते हैं। यानी उद्धव ठाकरे की सरकार में वापसी संभव नहीं है। रिपोर्ट्स के अनुसार सुप्रीम कोर्ट ने मामले को बड़ी बेंच के पास भेजते हुए तल्ख टिप्पणी भी की है। न्यायालय ने कहा कि स्पीकर को SHIV SENA के दो गुट बनने के बारे में जानकारी थी। भरत गोगावले को चीफ व्हिप बनाने का स्पीकर का फैसला अनुचित था। विधानसभा अध्यक्ष को जांच करने के बाद फैसला लेना चाहिए था। स्पीकर को केवल पार्टी व्हिप को मान्यता देनी चाहिए। उन्होंने सही व्हिप को जानने का प्रयास नहीं किया। अदालत ने यह भी कहा कि आंतरिक मतभेदों का समाधान फ्लोर टेस्ट से संभव नहीं है। फ्लोर टेस्ट कराने से पहले राज्यपाल को सलाह लेनी चाहिए थी। पार्टी के कलह में गवर्नर को हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। अदालत ने कहा असली पार्टी का दावा सही नहीं है। निर्वाचन आयोग को चुनाव चिन्ह जारी करने से नहीं रोका जा सकता है। सर्वोच्च न्यायालय ने गवर्नर के फैसले पर सवाल खड़े करते हुए कहा कि राज्यपाल ने जो फैसला लिया था वो संविधान के विरुद्ध था। अदालत ने कहा कि उद्धव सरकार बहाल नहीं हो सकती थी क्योंकि मुख्यमंत्री पहले ही इस्तीफा दे चुके थे। उद्धव ठाकरे इस्तीफा नहीं देते तो उन्हें राहत मिलने की संभावना थी, मगर स्वेच्छा से दिए गए इस्तीफे को अदालत रद्द नहीं कर सकती। बड़ी बेंच को भेजा गया नबाम रेबिया मामला। प्रधान न्यायाधीश सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि निम्नलिखित मुद्दे की एक बड़ी बेंच द्वारा जांच किए जाने की जरूरत है। क्या एक स्पीकर को हटाने के प्रस्ताव को आगे बढ़ने के इरादे से जारी किया गया नोटिस उन्हें संविधान की दसवीं अनुसूची के तहत अयोग्यता याचिकाओं पर फैसला लेने से रोकता है। एक बड़ी बेंच को इसका जिक्र करने के बाद कोर्ट ने कहा कि नबाम रेबिया का मुद्दा मौजूदा कार्रवाई में सख्ती से नहीं उठा। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ।
दिल्ली का असली बॉस कौन? सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक बेंच ने सुनाया बड़ा फैसला। मुख्यमंत्री या उपराज्यपाल एलजी में से राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली का असली बॉस कौन होगा? प्रधान न्यायाधीश सीजीआई डीवाई चंद्रचूड़ की अगुवाई में सर्वोच्च न्यायालय की संवैधानिक पीठ इस पर फैसला सुना रही है। सीजीआई ने संवैधानिक बेंच का फैसला पढ़ते हुए कहा कि दिल्ली सरकार की शक्तियों को सीमित करने को लिए केंद्र सरकार की दलीलों से निपटना आवश्यक है। एनसीटीडी एक्ट का अनुच्छेद दो ए बहुत विस्तृत अधिकार परिभाषित करता है। दो ए विधानसभा की शक्तियों की भी समुचित व्याख्या करता है। इसमें तीन विषयों को सरकार के अधिकार क्षेत्र से बाहर रखा गया है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से केंद्र सरकार बड़ा झटका लगा है। कोर्ट ने दिल्ली सरकार के पक्ष में फैसला सुनाया है। सीजीआई चंद्रचूड़ ने कहा कि यह सब न्यायमूर्तियों की सहमति से बहुमत का फैसला है। यह मामला केवल सर्विसेज पर कंट्रोल का है, अधिकारियों की सेवाओं पर किसका अधिकार है। उन्होंने कहा कि हमारे सामने सीमित मुद्दा यह है कि केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली में सेवाओं पर किसका कंट्रोल होगा। सीजीआई ने कहा कि दिल्ली की पुलिस जमीन और ऑर्डर पर केंद्र सरकार का नियंत्रण होगा, जबकि अन्य चीजें दिल्ली की निर्वाचित सरकार के अधीन होगी। प्रधान न्यायाधीश ने कहा कि यदि एक निर्वाचित सरकार को अपने अधिकारियों को कंट्रोल करने का अधिकार नहीं होगा तो इससे जवाबदेही के सिद्धांतों की कड़ी गैर जरूरी साबित हो जाएगी। इसलिए ट्रांसफर, पोस्टिंग या अधिकार दिल्ली सरकार के पास रहेगा। वही प्रशासन के कामों में उपराज्यपाल एलजी को दिल्ली सरकार की सलाह माननी चाहिए। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। शिवसेना में क्यों पड़ी फूट? बाला साहेब ठाकरे से जुड़ी है ये बात, जाने 2019 से अब तक की पूरी कहानी। सुप्रीम कोर्ट में महाराष्ट्र सरकार को लेकर बड़ा फैसला होने वाला है। सर्वोच्च न्यायालय की संवैधानिक पीठ उद्धव ठाकरे एकनाथ शिंदे के शिवसेना में टूट और महाराष्ट्र में सरकार बदलने को लेकर दाखिल याचिकाओं पर फैसला सुनाएगी। अदालत के इस फैसले से उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे का सियासी भविष्य भी निर्धारित होगा। लेकिन कई लोगों के जेहन में अब भी ये सवाल उठता है कि आखिर बाला साहेब ठाकरे द्वारा हिंदुत्व की रक्षा के लिए स्थापित की गई शिवसेना में फूट पड़ी क्यों? तो आइए जानते हैं इसकी पूरी कहानी। बात शुरू होती है 2019 के विधानसभा चुनाव से, जब भाजपा और शिवसेना ने गठबंधन में चुनाव लड़ा था। राज्य की जनता ने कांग्रेस NCP को नकारते हुए भाजपा गठबंधन को स्पष्ट बहुमत भी दिया था। इस चुनाव में भाजपा ने सर्वाधिक 105 सीटें जीती थी, जबकि शिवसेना को 56 सीटों पर विजय मिली थी। वहीं NCP को चौपन और कांग्रेस को 44 सीटों से संतोष करना पड़ा था। ऐसे में प्रचंड बहुमत के साथ भाजपा गठबंधन की सरकार बन रही थी, लेकिन ऐन वक्त पर उद्धव ठाकरे ने सीएम पद की मांग कर डाली।
भाजपा का कहना था कि चुनाव देवेंद्र फडणवीस को ही सीएम फेस बनाकर लड़ा गया, ऐसे में किसी और को कैसे सीएम बनाया जा सकता है। लेकिन उद्धव अड़े रहे। आखिरकार जब भाजपा नहीं मानी तो उद्धव वाली शिवसेना ने बाला साहेब की विचारधारा से उलट जाकर कांग्रेस और NCP के साथ मिलकर सना-, सरकार बना ली और खुद सीएम बन गए। उद्धव ठाकरे के कांग्रेस NCP से गठबंधन करने के कुछ समय बाद ही शिवसेना में बगावत से सुर उठने लगे थे। बाला साहेब ठाकरे के कट्टर समर्थकों का मानना था कि बाला साहेब कांग्रेस से गठबंधन करने के सख्त खिलाफ थे। बाला साहेब कहते थे कि सोनिया गांधी के सामने हिजड़े झुकते हैं। इसी चिंगारी ने धीरे-धीरे आग तब पकड़ी जब उद्धव सरकार में कांग्रेस और NCP का अधिक दखल होने लगा और शिवसेना की हिंदुत्व वाली छवि खराब होने लगी। ऐसे ही दिन भर की तमाम खबरों से आपको रूबरू कराएंगे, तब तक बने रहिए MNS NEWS के साथ। नमस्कार।
ये है MNS NEWS नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.